गुट पॉर्निंग आम कम्प्यूटर टीचर और मन्बोधन परशाद पब्लिक स्कूल शाम नगर सीब्यसी एफिलेटेड इस्कूल एंड तुड़े आम टीज्टू कम्प्यूटर आम मशिन ओके क्लास थर्ड लास्ट क्लासस में हम लोग ने सीप्यों के कंपोनेंट्स के ब एंड झूटियो और यू यू नेंच्ट हमारा जून टॉपिक था माउश माउस के बारे में हमने पढ़ाता जैसा कि मैंने आपको पिक्चर में भी दिखाए था कि यह माउस है और इसका हम क्या यूश करते हैं किस परपस ही हमारा माउस का यूल यूस कहीं and the next topic printer printer के बारे में पढ़ाता है and the difference between hard copy and soft copy soft copy और hard copy के बीच में difference बताया था and next topic the characteristics of a computer computer की सारे details के बारे में बताया था कि speech, story, accuracy, versatility and diligence इन सब के बारे में मैंने आपको कल classes में आपको पढ़ाया था now आप हम लोग निक्स्ट है लेकिन अभी भी मुझे इससे related जो मैंने आपको वक्षीट आप लोगों को सेंड की थी अभी भी मुझे काफी बच्चों का response नहीं मिला है तो हम चाहेंगे कि हर बच्चा वक्षीट 4-5 p.m. के duration में हमें सेंड करें और अगर आप पहले वीडियो बहुत अच्छे से देखिए अच्छे से पढ़िए अच्छे से समझेए अगर कोई doubts है तो उससे related जो भी आपकी query है या questions है आप वही 4-5 p.m. के duration में हमसे पूछ सक करते हैं आप हम आज का topic स्टार्ट करें जा रहे हैं वाइड वी यूज आ कंप्यूटर के हम कंप्यूटर का यूज क्यों करते हैं आज हम फिर से पढ़ेंगे अभी तक तो हमने computer के parts के बारे में पढ़ा था computer की स्पीट के बारे में storage के capacity के बारे में इन सब के बारे में आज हम पढ़ेंगे कि computer हम यूज क्यों करते हैं तो लेट्स स्टार्ट कंप्यूटर is a high speed data processing machine जैसे कि आप लोग को मैंने last time से मैं बताती आ रही हूं कि